हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई magnet brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग आपको मिलकर प्रोवाइड करते हैं K12 that is kindergarten से क्लास 12 तक के हमारे सारे प्यारे बच्चों के लिए पूरे पूरे सब्जेक्ट्स के पूरे पूरे videos and that too free of cost. आपको हर सब्जेक्ट के हर चैप्टर का डीप एक्सप्लेनेशन हम प्रोवाइड करते हैं वीडियोस के फॉर्म में, और वो वीडियोस होते हैं बेटा हाई क्वालिटी एजुकेशन वाले, जिन वीडियो से पढ़कर आप अपने सारे डाउट, सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करते हो, और अगर आपको डाउट्स रह जाते हैं तो हम आपके वो डाउट्स भी क्लियर करते हैं लाइव क्लासेस में। जी हाँ, K12 के जितने भी प्यारे बच्चे हैं इंग्लिश मीडियम CBSE board के, टेंशन फ्री होकर पढ़ाई करो magnet brains की पूरी टीम के साथ, only on Magnet Brains YouTube channel. जो प्यारे बच्चे हमारे हिंदी मीडियम से पढ़ाई कर रहे हैं, जो क्लास कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12 तक किसी भी कक्षा में किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे हो, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या फिर दिल्ली बोर्ड, इन 5 स्टेट बोर्ड से जो बच्चा भी जुड़ा है हिंदी मीडियम की पढ़ाई कर रहा है, उनके लिए magnet brains का हमारा डेडिकेटेड यूट्यूब चैनल है magnet brains हिंदी मीडियम। वो वहां उस चैनल पर जाकर अपनी दमदार शानदार पढ़ाई कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इंग्लिश मीडियम का बच्चा यहां इस चैनल पर आकर पढ़ाई करता है। तो देरी किस बात की है मेरे प्यारे हिंदी मीडियम वाले बच्चों, जल्दी से Magnet Brains Hindi medium YouTube channel को सब्सक्राइब कर दो और जाकर अपनी पढ़ाई वहां पर कंप्लीट करो, जहां आपको क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए आप आज क्या करेंगे इस वीडियो में सर? इस वीडियो सेशन में हम क्लास 11 का set चैप्टर का लास्ट MIQ करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि 21 से क्वेश्चन नंबर 30 तक हमें यहां अटेम्प्ट करना है। अगर जो बच्चा इन सारे के सारे नोट्स को डाउनलोड करना चाहता है, किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स में बात कर रहा हूं, क्लास 6 से लेकर क्लास 12 के जितने भी हमारे प्यारे बच्चे हैं इंग्लिश मीडियम के, वो बढ़िया वाले e books and e notes download कर सकते हैं, अपने लिए ले सकते हैं। बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट्स उसमें लिखे हुए हैं, बढ़िया बहुत क्लासिक नोट्स है बेटा, आपको शायद ही उनसे बेटर नोट्स कहीं मिल पाए। अगर आपको वो नोट्स डाउनलोड करना है तो वेबसाइट या एप्लीकेशन पर जाकर आप ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक करके उन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन और जल्दी से बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। पेंसिल निकाल के बैठना बेटा, पेन, कॉपी, पेपर, ये सब चीजें तो निकाल के बैठनी चाहिए, क्योंकि तुम मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो, कोई मजाक नहीं है maths. maths पढ़ने का एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है सर, एक तरीका होता है सर कि हमें पेन कॉपी लेकर बैठनी है, हमें जो आप सिखा रहे हो वो हमें लिखना है, हमें जो आप बता रहे हो वो हमें लिखना है, हमें जो आप सिखा रहे हो वो हमें लिखना है, क्योंकि बिना लिखे आप मैथ्स सीख नहीं सकते हो बेटा, है ना। समझ में आ गई बात? चलिए शुरू करते हैं। वीडियो सेशन को लाइक जरूर जरूर कर देना यार, है ना। डन सर। चलो बेटा क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, देखो ये क्वेश्चन कह रहा है if x and y are two set such that this is equal to इतना, this is equal to इतना, this is equal to इतना, फाइंड नंबर ऑफ this. बताता हूं तुम्हें। देखो अपने पास एक set x है बेटा, और x के अंदर कितने मटेरियल हैं, कितने मेंबर हैं। सर ये कह रहे हैं कि x set के अंदर 19 मेंबर्स हैं, तो simply they are saying number of elements in set x is equal to 19। 19 elements है, समझ रहे हो, बहुत बड़ा set है, ठीक है। set y में कितने एलिमेंट्स है सर? set y में number of elements in set y is equal to 37। ये तो और बड़ा set है भाई, ये तो और बड़ा set है। अब इन दोनों set में 19 एलिमेंट्स है, 37 एलिमेंट्स है, कॉमन एलिमेंट्स मतलब सेम सेम एलिमेंट्स कितने हैं? तो सर इंटरसेक्शन दिया गया है, number of elements in x intersection y। X और y दोनों में सेम एलिमेंट्स, कॉमन एलिमेंट्स कितने हैं बेटा? 12 है ना। इंटरसेक्शन का मतलब होता है कॉमन, तो सर ये कॉमन एलिमेंट्स है। अब ये पूछ रहे हैं find number of elements in x union y। ये they are saying बेटा find number of elements in x union y। De Broglie law याद है क्या होता है de Broglie law? Sir x union y के नंबर अगर आपको पता करने हैं तो इसका एक छोटा सा फॉर्मूला है, छोटा सा एक रूल है सर। क्या सर? इसके लिए आपको याद रखना पड़ेगा number of elements in A plus number of elements in B, है ना। Number of elements in A set A, देखो यूनियन का फॉर्मूला है number of elements in X union Y। अच्छा एक्स और वाई है, मैंने ए और बी लिख दिया, कोई बात नहीं, <clears throat> मैंने ए और बी लिख दिया। Number of elements in X plus number of elements in Y, ठीक है सर। उसके बाद अगर आप यूनियन का निकाल रहे हो ना तो आपको माइनस कर देना चाहिए। क्या माइनस कर देना चाहिए? Minus number of elements in X intersection Y। X और वाई में जो कॉमन एलिमेंट्स हैं उनका नंबर माइनस कर दो। हमें ये निकालना है sir, we have to calculate this. निकाल लो भाई, कैसे निकलेगा? ये फॉर्मूला है आपके सामने यार, आपको याद होना चाहिए, ये डी ब्रोगली लॉ है, ठीक है। डन है सर, बिल्कुल डन। तो number of elements in X कितने हैं sir? 19। Number of elements in Y कितना है सर? 17 नहीं 37, ठीक है सर। इन दोनों में कॉमन कितने हैं? इन दोनों में कॉमन है 12, यानी number of X intersection Y, X और वाई set में कॉमन कॉमन कितनी चीजें हैं सर जी? 12 चीजें हैं कॉमन कॉमन, ठीक है दोस्त। 12 लिखा, आंसर आ गया 44। लो भाई आंसर आ गया 44। Number of elements in X union Y is 44, खत्म, ठीक है। इसको ऐड कर देना, 19 माइनस 12 कितना आएगा बेटा? 19 minus 12 will be 7, 7 plus 37 will be 44, done.
क्लियर है? कोई दिक्कत है इस क्वेश्चन में? छोटा सा क्वेश्चन है, डी ब्रोगली लॉ अगर आपको याद है, ये फॉर्मूला याद है तो आप आराम से निपटा दोगे, कोई आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। डन सर, बिल्कुल डन। आगे चलें? बिल्कुल चलेंगे आगे, आगे क्या हर हालत में आगे चलेंगे। अब सर बात करते हैं हम हमारे next question number 22, that is 22। इसको इरेज करेंगे सर, ठीक है, डन सर। ये रहा हमारा question number 22। Question says describe the set in roster form. Roster form का मतलब है बेटा हमें set के अंदर एलिमेंट्स लिखने हैं, कॉमा कॉमा लगा लगा के लिखने हैं, ठीक है। एग्जैक्टली जो हिस्सा है इस set का, जो मेंबर है इस set का, उन मेंबर्स को लिखो कॉमा लगा के। Done sir. X is such that x is a two digit number such that the sum of its digit is 8। अच्छा, वो ये कह रहा है कि दो डिजिट का नंबर है और उन दोनों डिजिट का ऐड करा जाए तो 8 निकलेगा। कॉमन सेंस लगाओ दोस्त, कॉमन सेंस लगाओ। अगर मैं 1 के साथ 7 लिखना चाहूं, 1 + 7 कितना आएगा? 1 + 7 8 आ जाएगा, और ये टू डिजिट नंबर भी है। कॉमन सेंस, ठीक है सर। अब 1 के साथ और कोई नहीं आ सकता जो हमें ऐड करके 8 दे दे। अब बेटा 2 के साथ मैं क्या लगा दूं, सोचो। 2 के साथ सर 6 लगा दो, 26। अब 2 + 6 करो तो भी 8 आ रहा, 26 टू डिजिट नंबर है, कितना बढ़िया है ना। Done sir. इसी के साथ बेटा अगर मैं 35 लिखना चाहूं, 3 और 5, इससे इससे एक कम कर दो, नहीं इससे एक ज्यादा कर दो, इससे एक कम कर दो, बस ये चलता जाएगा। <clears throat> यहां प्लस का 1 कर दो, यहां माइनस का 1 करते जाओ, बस खत्म, बस इतना करते जाओ। 1 प्लस करोगे 2 आ जाएगा, 1 माइनस करोगे 6 आ जाएगा, 1 प्लस करोगे 3 आ जाएगा, 1 माइनस करोगे 5 आ जाएगा। इसमें 1 प्लस करोगे तो 4 आ जाएगा, 5 में से 1 माइनस करोगे 4 आ जाएगा, इसमें 1 प्लस करोगे 5 आ जाएगा, इसमें 1 माइनस करोगे 3 आ जाएगा, इसमें 1 प्लस करोगे ये 6 आ जाएगा, इससे 1 माइनस करोगे 2 आ जाएगा, इसमें 1 प्लस करोगे 7 आ जाएगा, इसमें 1 माइनस करोगे 1 आ जाएगा, इसके बाद 80 भी आएगा। जी हाँ, 80 भी आएगा। 80 इसलिए आएगा क्योंकि 8 और 0 ऐड करोगे तो 8 आएगा, और ये बेटा हमारा दो डिजिट का नंबर भी है। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे सर 0 8 भी लगा दो शुरू में, क्योंकि अगर हमने 0 और 8 को ऐड करा तो ये भी तो 8 देगा, sum of the digit is 8। पर बेटा ये दो डिजिट का नंबर नहीं है, 0 8 is only 8, वो सिंगल डिजिट का नंबर है, इसलिए हम इसको नहीं ले सकते। बात समझ में आ गई? Yes sir. तो ये सारे नंबर्स हैं बेटा, वो नंबर्स जो दो दो डिजिट के हैं और इनकी डिजिट्स अगर ऐड की जाए तो 8 आएगा। 1 + 7 8 आएगा, दो डिजिट का नंबर है, 17 है, ठीक है सर। 2 + 6 8 आएगा और दो डिजिट का नंबर है सर। 3 + 5 8 आएगा और दो डिजिट का नंबर है सर। 4 + 4 8 आएगा, दो डिजिट का नंबर है सर। 5 + 3 53, दो डिजिट का नंबर है और 8 आएगा एडिशन। 6 + 2 8 आएगा, दो डिजिट का नंबर है। 7 + 1 8 आएगा, दो डिजिट का नंबर है। 8 + 0 बेटा 8 देगा और ये भी दो डिजिट का नंबर है। बात समझ में आई? कितना बढ़िया क्वेश्चन है।
ये अपना आंसर हो गया। इसको set ए बोल दो, इन्होंने कोई set का नाम नहीं दिया, अपन गुमनाम नहीं छोड़ेंगे, अपन एक नाम देते हैं। Sir this is done. Roster form यही होता है बेटा, जो भी चीजें इस set के अंदर आ सकती हैं उन्हें लिखो और उनके लिख के उनके बीच में क्या लगा दो बेटा, कॉमा, उनके बीच में कॉमा लगा दो, उनको कॉमा से सेपरेट कर दो। Next question please, this is question number 23। Are the following pair of sets equal, give reason. भाई साहब बताइए, क्या ये दो set जो पेयर ऑफ set दिया गया है, क्या ये set दोनों इक्वल हैं? अब इक्वल set की तुम्हें परिभाषा पता होनी चाहिए सर। इक्वल set हम तभी देख पाते हैं जब दोनों set, जो हमें दो set दिए गए हैं, इन दोनों को हम रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। तो बेटा सबसे पहला काम है कि हम इन्हें रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। set ए कह रहा है x is such that x is a letter in the word follow. देखो set ए जो है ना वो कह रहा है कि मेरे अंदर लेटर्स आएंगे, मेरे अंदर लेटर्स आएंगे और ऐसे लेटर्स आएंगे जो फॉलो की स्पेलिंग में आते हो। ठीक है भैया, तो अपन ने set बनाया और अपन ने लिखा F comma O comma double L की जगह बेटा एक L आएगा, क्योंकि set के अंदर जब भी हम set के अंदर एलिमेंट्स लिखते हैं, रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं, तो हम कभी भी कोई भी एलिमेंट, कोई भी मेंबर उस set के अंदर रिपीट नहीं किया करते। तो F हो गया सर, F पे टिक मार दो, O हो गया सर, O पे टिक मार दो, एक और O है उस पे भी टिक मार दो, क्योंकि इन दोनों O की जगह सिर्फ एक O set के अंदर आएगा। मैं फिर बोल रहा हूं, डन सर, बिल्कुल डन। डबल एल, दो बार एल है, एक ही बार एल आएगा बेटा, बस दो बार एल हो, तीन बार हो, कोई भी हो, set के अंदर जब लिखोगे तो एक ही बार आएगा। ठीक है सर, तो ये एल भी हो गए। बचा डब्ल्यू, तो डब्ल्यू भी यहां लिख देंगे सर, है ना, <clears throat> comma W. ठीक है सर, ये हो गया हमारा set ए। अब आता है set B. Y is such that Y is a letter in the word wolf. Sir so set B है, जो set बी है ना, वो कह रहा है कि मेरे अंदर लेटर्स हैं। ठीक है, कौन कौन से लेटर्स हैं? वोल्फ की स्पेलिंग में आने वाले लेटर्स। तो वोल्फ की स्पेलिंग में डब्ल्यू आता है, ओ आता है, एल आता है, एफ आता है, बस खत्म, कोई भी रिपीट नहीं हुआ है ना, तो ये वोल्फ हो गया। अब वो पूछ रहे हैं ए और बी इक्वल है कि नहीं, तो सर इक्वल set कितने आसान होते हैं। इक्वल set बेसिकली आपको दो चीजें देखनी पड़ती हैं, ध्यान देना बेटा, ये इक्वल set है, अब क्यों है मैं बताता हूं आपको, ठीक है। ये इक्वल sets क्यों है सर, रीजन बता दो आप, तो बात खत्म। तो ठीक है, देखो बेटा, सबसे पहली चीज होती है दोनों के कार्डिनल नंबर सेम होने चाहिए। अगर मैं कहूं number of set A and number of elements in set B equal आ रहा है, सर इसके अंदर कितने एलिमेंट्स आ गए? नंबर ऑफ एलिमेंट्स बेटा 1 2 3 4। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसका number of elements in set A 4 आएगा सर, कितना आएगा? 4। ठीक है, इसमें बी में कितने आए? 1 2 3 4, सर इसमें भी 4 लेटर्स हैं, तो यहां लिख दिया मैंने number of elements in set B is also equal to 4। Sir ये भी 4 आ गया। क्लियर है बेटा? बिल्कुल क्लियर है सर, कोई समस्या? नो समस्या सर, ये भी 4 आ गया, ये भी 4 आ गया। तो पहली बात तो दोनों में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो सेम होने चाहिए। ठीक है, तो हमने लिख दिया number of elements in A is 4, number of elements in B is 4, दोनों इक्वल आ गए।
सेकंड चीज जो हमें ध्यान रखनी है वो है दोनों set एक दूसरे के सबसेट होने चाहिए, मतलब सेम एलिमेंट्स होने चाहिए, बिल्कुल सेम एलिमेंट्स। क्या होना चाहिए सर, क्या होना चाहिए? Identical elements, identical elements, identical elements, सारे एलिमेंट्स आइडेंटिकल होने चाहिए। आइडेंटिकल एलिमेंट्स के आगे मैंने लिख दिया ऑल, सारे, ठीक है। ऑल मतलब यहां एफ है, यहां एफ है, आइडेंटिकल हो गया, सेम हो गया। O O L L W W, मतलब यहां जो एलिमेंट्स है वो यहां होने चाहिए इसके अंदर, यहां जो एलिमेंट्स है वो यहां होने चाहिए। एक भी ऐसा एलिमेंट यहां नहीं होना चाहिए जो यहां मौजूद ना हो। यहां भी ऐसा एलिमेंट, एक भी एलिमेंट नहीं होना चाहिए बेटा जो यहां मौजूद ना हो। मतलब आप कह सकते हो कि जो ए set है वो बी का सबसेट है, है ना। आप उल्टा भी कह सकते हो बी जो है वो ए का सबसेट है। जब भी ऐसा कंडीशन हो जाए कि ए और बी एक दूसरे के, दोनों एक दूसरे के सबसेट हो जाए, कह देना वो इक्वल set है। आइडेंटिकल एलिमेंट्स, सर जी इसमें भी एफ है, इसमें भी एफ है, इसमें ओ, इसमें ओ, इसमें एल, इसमें एल, इसमें डब्ल्यू, इसमें डब्ल्यू, इसका मतलब इसके चार एलिमेंट्स और इसके चार एलिमेंट्स चारों चारों सेम है। तो हम क्या कह सकते हैं? Yes, yes, set A is equal to set B. Set A और set बी बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल बराबर है। इतनी चीज अगर तुमने नोटिस कर ली कि set ए और set बी एक दूसरे के सबसेट हैं, तो आप इजीली कह सकते हो कि yes, set A and set B are equal. बात सही है बेटा, क्लियर है? यस सर, क्लियर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। I am erasing this बेटा, और क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। Write down all the subset of set this. Subset कैसे लिखते हैं सर, ध्यान से सुनिए। हमारे पास एक set है 1 2 3। अब इन्होंने कहा कि सारे सबसेट लिखो, इसके सबसेट लिखो। सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, जैसे मान के चलो हमारे पास एक set ए है, मैंने इसको set ए नाम दे दिया और मैंने कहा इसके अंदर है बेटा 1 2 3, यानी कितने एलिमेंट्स हैं इसके अंदर, 3 एलिमेंट्स हैं। अब मैंने लिखा इसके लिए n, n A, number of elements in set A 3 है, है ना। इसको मैं अब एन से ही लिख रहा हूं, बस मैंने कह दिया कि यार एन लिखो, इसको ए मत लिखो, ऐसा लिखो, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स 3 एलिमेंट्स हैं सर इसके अंदर, ठीक है। अब मैं तुमसे पूछूं नंबर ऑफ सबसेट बताओ, मैंने ये नहीं बोला सबसेट बताओ, मैंने कहा बस इतना बता दो इसके कितने सबसेट हो सकते हैं। तो मैंने लिखा नंबर ऑफ सबसेट। भैया फॉर्मूला आप सभी को रटा होना चाहिए, अगर आपको टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स निकालना है किसी भी एक set के तो फॉर्मूला होता है 2 की पावर n। क्या होता है बेटा, 2 की power n, 2 raise to the power n, और ये n होता है उस set में कितने एलिमेंट्स हैं, उस set में कितने एलिमेंट्स हैं, 3 एलिमेंट्स हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, 2 की पावर 3, that is 8। तो टोटल 8 सबसेट्स होंगे। कितने होंगे दोस्त, 8 सबसेट्स। क्लियर है ना? हाँ सर क्लियर है। तो ये टोटल अपने 8 सबसेट्स हो गए। अब 8 सबसेट में दो चीजें आपको बहुत अच्छे से पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ये याद रखना है। क्या सर? नोट।
नोट, ये हर बार सबसेट के लिए आप जब भी सबसेट निकालो ये नोट आपके दिमाग में होना चाहिए। क्या है सर नोट? नोट कहता है बेटा कि एक एम्प्टी set हर set का सबसेट होता है। पहला नोट है ना, नंबर 1, एम्प्टी set, ये एम्प्टी set है, is a subset of every set, is a subset of every set, her set का सबसेट होता है एम्प्टी set. दूसरा point, point number 2 very important, her set अपना खुद का सबसेट भी होता है। याद रखिएगा बेटा, every set is a subset of itself, every set is a subset of itself, जिसको इंप्रॉपर सबसेट बोला जाता है, सबसेट ऑफ इटसेल्फ। ठीक है सर। दो देखो टोटल 8 सबसेट हैं इसके, 8 में से एक तो एम्प्टी set हो गया, क्योंकि एम्प्टी set तो हर set का सबसेट होता, तो एक तो एम्प्टी set हो गया, 8 में से एक तो एम्प्टी set हो गया, और एक और 8 में से एक और सबसेट, भैया ये तो खुद अपना सबसेट है। समझो बात को, अगर मैं आपसे कहूं बेटा सबसेट बनाओ तो सबसे पहले दो काम कर दिया करो बेटा, सबसे पहले दो काम कर दिया करो। क्या? सबसे पहले एक एम्प्टी set बना दो जो हर set का सबसेट होता है, ठीक है sir, this is the subset of this. और दूसरा काम है every set is a subset of itself, मतलब ये खुद अपना सबसेट भी होगा। तो सर यहां अपन ने एक और सबसेट लिख दिया 1 2 3, मतलब सर ये set खुद इसका सबसेट होगा। दो चीजें तो आप शुरू में लिख दिया करो। अब 8 सबसेट में से बेटा 2 सबसेट ये हो गए, बाकी 6 और बचे तो वो आसानी से आ जाएंगे। देखो कैसे आएंगे, ठीक है, देखते जाओ। Done sir. तो 3 बेटा, 3 वाला सबसेट 4 5 एंड 6, 5 एंड 6, ठीक है। तो थर्ड सबसेट होगा बेटा, इजिली इजिली लिखते जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। 1, खाली 1 लिख दो सर, ठीक है, खाली 1, सिंगल सिंगल लिख दो, खाली 2 लिख दो सर, ठीक है, खाली हमने 2 लिख दिया, खाली ब्लैंक 3 लिख दो सर, ठीक है, 3 लिख दिया। डन सर, बिल्कुल डन, पक्की बात है, पक्की बात है, यस सर पक्की बात है। 6 7 8, दो और बनाओ ना, 7 8, डन सर। अब डबल डबल लिखो, डबल डबल मतलब 1 और 2 को एक साथ, ठीक है, 1 और 2 को एक साथ, 1, 2, ठीक है बेटा। फिर 2 और 3 को एक साथ, 2, 3, 2, 3, और last but not the least 1 के साथ 3 को लिख दो, 1, 3, डन सर, बिल्कुल डन, 1, 3, और बंद कर दो। लो भैया 1 2 3 4 5 6 7 8, टोटल 8 सबसेट्स हो रहे हैं इसके, और हमने आठों के आठों सर लिख दिए हैं। जल्दी से देख लो बेटा, मस्त और बढ़िया क्वेश्चन है यार ये। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है, नो डाउट। I guess बेटा आपको डाउट वाउट तो यहां नहीं होंगे, है ना। <clears throat> Done sir.
चलो moving on to our next question number 25। इसको मैं इरेज कर रहा हूं बेटा, I am erasing this, और अपन बढ़िया सौंदे से क्वेश्चन 25 पे चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है let A is equal to इतना, is this belongs to A incorrect, give reason। भैया रीजन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरी बात सुनना। एक set A दिया गया है और set बहुत अच्छे से पढ़ना बेटा, बहुत अच्छे से पढ़ना, समझ में आना चाहिए, क्योंकि सर इसके अंदर अपना 1 कॉमा, इसके अंदर है 2 कॉमा, इसके अंदर है सर अपने पास, ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना, इसके अंदर है 3, 4, ठीक है, ब्रैकेट 3, 4, ठीक है सर, कॉमा, अरे हो जा सही भाई, कॉमा, ठीक है सर, फिर है अपने पास 5, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो बेटा, हमेशा याद रखना एक set का जो मेन ब्रैकेट होता है, मेन ब्रैकेट वो ये होता है, बाहर वाला ये और ये मेन ब्रैकेट है, ठीक है, these are called as main bracket, ठीक है सर, ये मेन ब्रैकेट है। मेन ब्रैकेट को छोड़ दो, बाकी अंदर जो भी चीजें हैं कॉमा लगा लगा के लिखी गई हैं वो सारे एलिमेंट्स कहलाते हैं बेटा। क्या कहलाते हैं? एलिमेंट्स। तो अगर मैं यहां लिख लूं एलिमेंट्स ऑफ set ए, क्या लिख दूं बेटा? एलिमेंट्स ऑफ set ए, ठीक है, set ए के एलिमेंट्स लिखो। तो सबसे पहला एलिमेंट क्या आएगा बेटा? 1। सबसे पहला एलिमेंट आएगा 1, है ना, 1, ठीक है। दूसरा एलिमेंट आएगा मेरे प्यारे बच्चे 2। तीसरा एलिमेंट क्या आएगा? अब बच्चे कंफ्यूज, कई बच्चे लिख देंगे 3, नहीं, तीसरा एलिमेंट मेरे प्यारे ये पूरा होगा, ये पूरा है तीसरा एलिमेंट, क्योंकि इस set के जो कॉमा है वो पर्पल कलर के लगे हुए हैं, पर्पल कलर के जो कॉमा लगाए हुए हैं वो इस set के कॉमा है। ये जो कॉमा है ये इस पूरे एलिमेंट का कॉमा है बेटा, वो उसी के अंदर आएगा। मैं फिर बोल रहा हूं this is a single term, ये पूरा एक एलिमेंट कहलाएगा इस set ए का। तो थर्ड वाला एलिमेंट होगा, ये पूरा ब्रैकेट के साथ 3, 4 बाहर आ जाएगा, ये पूरा बेटा थर्ड एलिमेंट होगा। बात डन है बेटा, बात क्लियर है? यस और नो? यस सर क्लियर है। एक और एलिमेंट है सर 5, तो हमने टोटल 4 एलिमेंट्स पाए, तो हमने 5 लिख दिया, डन। अब इनका प्रश्न क्या है, what are they asking? ये पूछ रहे हैं is this belongs to A. मेरी बात सुनो, ब्रैकेट ब्रैकेट 3, 4, ठीक है, बिलोंग्स टू ए। बेटा बिलोंग्स कभी भी लग जाए ना, ये बिलोंग, इसको बिलोंग पढ़ते हैं, बिलोंग्स, ठीक है, BE पता होगा आपको, कोई बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है, ये बिलोंग्स, ठीक है, इसको बिलोंग्स टू पढ़ते हैं। अब जब भी बिलोंग्स आ जाए तो समझ जाना पीछे लिखा हुआ जो भी चीज है ये एक एलिमेंट मानी जाती है। क्या मानी जाती है? एलिमेंट। set नहीं माना जाएगा, इसको एक एलिमेंट माना जाएगा। अब ये एलिमेंट हो गई। अगर यहां सबसेट लगा होता तो फिर इसको set मानते। ध्यान रखना, मैं फिर बोल रहा हूं, you have to remember कि जब भी बिलोंग का सिंबल आएगा you have to remember बेटा, आपको बिलोंग के पीछे दिया हुआ जो भी चीज होगी वो आपको एक एलिमेंट मानना है। क्या कंसीडर करना है? एलिमेंट। अब ये ए का एलिमेंट है क्या, पता करो, क्या ये कहीं तुम्हें एलिमेंट्स की लिस्ट में दिख रहा है? दिख रहा है। अब तुम कहोगे सर हाँ है तो, ये तो है। बेटा ये एक अलग चीज है, this is a different thing. ये 3, 4 है। अगर सिर्फ इतना होता कि ये बिलोंग कर रहा है ए को तो मैं कह देता ट्रू, तब मैं कह देता ट्रू कि हाँ ये ए का एलिमेंट है, बिलोंग का मतलब एलिमेंट, ये एलिमेंट है, देखो ये है ना। लेकिन बेटा ये नहीं दिया उन्होंने, उन्होंने एक और ब्रैकेट लगा दिया ऊपर, एक और ब्रैकेट लगा दिया। बेटा अब ये हमारे पास थोड़ी ना है एलिमेंट्स में, एलिमेंट्स ऑफ ए हमने ये चारों लिख दिए, क्या ये है हमारे पास? नहीं सर। तुम देखो ना बच्चा, यहां डबल ब्रैकेट लगा है यार, कहीं डबल ब्रैकेट वाला दिख रहा है, ये तो सिंगल ब्रैकेट है यार, ये थोड़ी ना एलिमेंट। ये और ये सेम नहीं है, they are not same. ये और ये अगर तुम सोचो सेम है तो ये सेम नहीं है। तो हमें समझ में आ गया कि सर ये एलिमेंट है, पर वो जो दिया हुआ है this is not an element, ये एलिमेंट नहीं है, है ना। डबल ब्रैकेट लगा, डबल ब्रैकेट लगा दोगे चीजें चेंज हो जाएंगी। देखो 2 ब्रैकेट में 2, डबल ब्रैकेट में 2, तीनों डिफरेंट है, तीनों अलग अलग चीजें हैं। ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, तीनों को आप सेम नहीं मान सकते हो, तीनों को आप सेम नहीं मान सकते हो। Getting my point? Yes sir. ठीक है, तो अपन इसके लिए क्या बोलेंगे बेटा? इनकरेक्ट। क्या बोलेंगे? फॉल्स या इनकरेक्ट। अपन कहेंगे फॉल्स है ये, है ना। ट्रू फॉल्स नहीं कहा इन्होंने, करेक्ट इनकरेक्ट कहा है, तो अपन भी करेक्ट इनकरेक्ट में ही आंसर देंगे। We will say this is incorrect, this is incorrect. ठीक है सर। और अगर ये इनकरेक्ट है तो हमें रीजन भी देना है, गिव रीजन। तो अपन रीजन क्या देंगे? रीजन इजीली दे देंगे, वैसे ये काफी है रीजन। अपन कहेंगे कि bracket bracket 3, 4 is not an element, is not an element, ये एलिमेंट नहीं है किसका, is not an element of set A, of set A, A set का ये एलिमेंट नहीं है। हाँ ये है एलिमेंट, ये ब्रैकेट 3, 4 है, ब्रैकेट ब्रैकेट 3, 4 ब्रैकेट ब्रैकेट, ये नहीं है। ठीक है, तो ये हो गया बेटा हमारा रीजन। जल्दी से कॉपी कर लो सो that अपन आगे चल सकें। ठीक है, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 के ऊपर। इसको मैं इरेज कर रहा हूं बच्चा, this is erase, this is gone. Question number 26।
Draw Venn diagram for A intersection B complement. इसको पढ़ते क्या है बेटा, गौर से सुनो। एक set ए है और उसका इंटरसेक्शन निकाला जा रहा है एक set बी के साथ। और पहले तो एक काम ये कर लिया, क्या काम कर लिया सर, ए और बी दो set का अपन ने इंटरसेक्शन निकाल लिया। तीसरा, पहला काम ये कर लिया, ए और बी के कॉमन निकाल लिए, और फिर हमें उसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है। कॉम्प्लीमेंट का मतलब आप जानते हो, नहीं जानते हो तो मैं बताऊंगा, टेंशन नहीं लो। ये अपन बेसिकली एग्जाम्पल लेके कर सकते हैं, ठीक है, अपन एग्जाम्पल लेके इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो तुम्हारे लिए एक बढ़िया सा एग्जाम्पल लेता हूं, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, एक set ए लेते हैं बेटा और एक set बी लेते हैं, ठीक है। एक set ए और एक set बी। एक set जो ए है उसमें ले लेते हैं अपन 1 2 3, एग्जाम्पल से समझाऊंगा फिर नॉर्मली समझाऊंगा 4, ठीक है। एक set बी जो है बेटा उसमें ले लेते हैं अपन 3 4 5 6, ठीक है, डन सर। 5 ले लो बस, 6 भी नहीं लो, 3 4 5 डन है, बिल्कुल डन है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। अब जब अपन ने 3 4 5 ले लिया, ए ले लिया, एक यूनिवर्सल set भी लेना जरूरी है। यूनिवर्सल set क्यों बेटा, ये जो डैश लगा है ना इसको कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं, और कॉम्प्लीमेंट यूनिवर्सल set की मदद से ही निकाला जाता है। तो यूनिवर्सल set अपन ले लेते हैं। एक ऐसा set होता है बेटा यूनिवर्सल set, एक ऐसा set होता है जिसमें बाकी सारे sets के एलिमेंट्स मौजूद हों, है ना। ए यू का सबसेट होगा, बी यू का सबसेट होगा, है ना। तो सर यूनिवर्सल set में ये और ये तो लेना ही लेना है, 1 2 3 4 5। अब ये होगा 1 2 3 4 1 2 3 4 3 4 5 3 4 5, ए और बी दोनों के एलिमेंट्स इसमें आ गए। हो सकता है इसका खुद का एलिमेंट्स भी एक आध हो, जैसे 6 अपन ने एक एक्स्ट्रा लिख लिया, वो ना ए में है ना बी में है, तो जो 6 है ना वो यूनिवर्सल set का खुद का अपना एलिमेंट है। Done sir. अब यहां मैं तुमसे कहूं बेटा ए इंटरसेक्शन बी निकालो, सबसे पहला काम है ए इंटरसेक्शन बी, मतलब ए और बी में कॉमन कॉमन चीज है। देख लो इंटरसेक्शन का मतलब है तो बेटा 3 4 और 3 4, इन दोनों में अगर ए में और बी में कुछ कॉमन है तो वो है 3, 4 3, 4, बिल्कुल सही सर। तो यहां हमने ब्रैकेट में लिखा बेटा 3, 4, डन है क्या? बिल्कुल डन है सर। नंबर 2 सेकंड चीज, अब बेटा ए इंटरसेक्शन बी का डैश निकालो, ए इंटरसेक्शन बी का डैश, ठीक है, इसका डैश, डैश मतलब कॉम्प्लीमेंट। अब कॉम्प्लीमेंट के लिए आपको पता होना चाहिए बेटा, ध्यान दीजिएगा, कॉम्प्लीमेंट जैसे मैं आपसे कहूं कि मैं ए कॉम्प्लीमेंट निकालना चाहता हूं तो इसका फॉर्मूला होता है u minus a। A complement, जिस भी set का कॉम्प्लीमेंट तुम निकालना चाहते हो उस set को बेटा तुम ध्यान से सुन लो, यूनिवर्सल से माइनस कर दो।
समझ में आ रही है बात? यस सर, समझ में आ रही है। तो मैंने क्या कहा, तुम्हें कुछ नहीं करना है, बस यूनिवर्सल set से ए को माइनस कर देना है अगर ए कॉम्प्लीमेंट निकालना हो तो। पर हमें ए कॉम्प्लीमेंट नहीं निकालना है, हमें ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो ये तो और आसान है। ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट अगर निकालना है तो यूनिवर्सल से माइनस कर दो, जिसका कॉम्प्लीमेंट निकालना हो उसे माइनस कर दो यूनिवर्सल से। मुझे ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो ए इंटरसेक्शन बी को माइनस कर दो यू से, ए इंटरसेक्शन बी। ठीक है, यहां तुम देखो ए डैश था, ए कॉम्प्लीमेंट था तो you minus ए है ना, ए कॉम्प्लीमेंट था तो you minus ए हो गया बेटा। समझ में आ रही है बात? यस सर, इरेज कर दूं, ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है सर। अब अपन माइनस करते हैं, U minus A intersection B। U है बेटा अपने पास 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। ऑल्दो अपन को ऐसे करना नहीं है, अपन को ऐसे करना नहीं है। माइनस ए इंटरसेक्शन बी होता है बेटा 3, 4। ठीक है, कॉमन कॉमन काट दो, समझाने के लिए कर रहा हूं बस। ये 3 से 3 काट दो, 4 से 4 काट दो बेटा, जो बचा हुआ है वो आंसर है। किस में से बचा बेटा? यू जिससे माइनस करते हैं ना उसका बचा हुआ आंसर होता है। तो सर आंसर क्या होगा? 1 2 5 6। Done sir. अब इसी को अगर मैं कहूं वेन डायग्राम में शो करो, अब मैंने कहा बेटा इसी को जरा आप वेन डायग्राम में शो करो, तो आप वेन डायग्राम में कैसे करोगे, ध्यान से सुनो। ए और बी का इंटरसेक्शन ऐसे बनेगा, ये अपन डालेंगे एक बॉक्स में, ठीक है सर, ये एक बॉक्स में आएगा, डन सर, ये अपन ने एक बॉक्स में डाला, ठीक है, डन। अब ये है ए set, ठीक है, ये है अपना बी set, है ना। ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी का इंटरसेक्शन जो है कॉमन पार्ट वो यहां लिखा जाएगा, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। तो ए इंटरसेक्शन बी जो है वो था बेटा 3, 4। ए और बी में जो कॉमन कॉमन पार्ट था वो 3 और 4 था, तो 3, 4 लिख दिया अपन ने, ठीक है, यहां लिख देते हैं 3, 4। डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं। अब ए में क्या था बेटा? ए के अंदर था 1 2 3 4। देखो ए पूरा सर्किल है, 3 और 4 तो आ ही गया, तो 1 और 2 यहां लिख दो, ठीक है सर, 1 2। बी क्या था बेटा? बी था 3 4 5, 3 और 4 इस सर्किल में आ ही गया, 5 और लिख दो सर, ठीक है। यूनिवर्सल, जो यूनिवर्सल होता है ना उसको यहां लिखते हैं बेटा, ध्यान रखना, रेक्टेंगल के 2 पर ऊपर टॉप पे यहां, ठीक है। अब यूनिवर्सल था 1 2 3 4 5 6। देखो यूनिवर्सल ये पूरा है, जो कुछ इसके अंदर है सब यूनिवर्सल है। 1 2 3 4 5 6 रह गया, 6 को लिख दो बेटा, 6 को बाहर लिख दो, बाहर कहीं लिख दो सर, 6 यहां लिख दो, यहां लिख दो, लो बाहर लिखना, सर्कल्स में मत लिखना, circles are set A and B। ये 6 लिख दिया सर मैंने, ठीक है, डन। अब इन्होंने बोला था कि ए इंटरसेक्शन बी का डैश, मतलब 1 2 5 6, जहां 1 2 5 6 हो वो कर दो शेड, उसको कर दो बेटा शेड, बस इतना काम करना है। जहां 1 2 5 6 हो वहां पर आप शेड कर दो। अब 1 2 यहां है, 5 6 यहां है, इसको शेड कर दो। 3 4 छोड़ दो, बस 3 4 को छोड़ दो तो बेटा यहां ये पूरा शेड हो जाएगा सब। बस 3 4 को छोड़ दो and shade every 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 corner of this rectangle. इस रेक्टेंगल का हर कॉर्नर शेड कर दो बेटा, बस 3 4 को छोड़ दो, 3 4 को बख्श दो, क्योंकि 3 4 हमारे आ ही नहीं रहे। ये अभी डायरेक्ट भी करके दिखाऊंगा, don't worry, अभी डायरेक्ट भी करके दिखाऊंगा तुम्हें, इतना तुम्हें एग्जाम्पल लेने की, सेट वेट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये अपन ने बेटा इसको शेड कर दिया and finally this is our answer. ये अपना आंसर हो गया सर क्या, this is A intersection B का कॉम्प्लीमेंट डैश। ये आंसर है कि सर ए कॉम्प्लीमेंट बी, देखो डैश का मतलब पता क्या होता है, डैश का मतलब होता है छोड़ दो। ए कॉम्प्लीमेंट बी क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट बी कह रहा हूं सॉरी, ए इंटरसेक्शन बी क्या है, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब है वो हिस्सा ए और बी में जो कॉमन हो। सर ए और बी में कॉमन 3 एंड 4 है, ए के अंदर भी 3 4 है और बी के अंदर भी 3 4 है, ठीक है। बस इसको छोड़ दो, कॉम्प्लीमेंट का मतलब है ए इंटरसेक्शन बी जो 3 और 4 आया इसको छोड़ दो, बाकी सब शेड कर दो। ए और बी को छोड़ दिया, बाकी सब शेड कर दिया, खत्म। ए बी के इंटरसेक्शन 3 4 को छोड़ दिया, बाकी सब शेड कर दिया, खत्म हो गया, डन है। अब तुम्हें इतना कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। अगर तुम मान के चलो डायरेक्ट करना चाहते हो तो तुमने दो set बनाए, क्या बनाए बेटा तुमने, दो set बनाए, ठीक है। यहां बना देता हूं मैं, छोटे छोटे से बना देता हूं, दो सर्कल्स बनाएंगे हम पहले। क्या बनाएंगे सर, दो सर्कल्स, ठीक है। तुम्हें कुछ नहीं करना है, बस दो set बनाना है, मतलब दो सर्कल्स बनाना है तुम्हें बस, ठीक है, डन सर। हमने दो सर्कल्स बना लिए। अरे बन जा भाई, और गंदा सा सर्कल बन रहा है यार। लो भाई, एक छोटे छोटे से बना दिए, ठीक है, डन सर। एक को नाम दे दिया ए, ये हो गया set ए, ये हो गया set बी। अब अपन को पता है कि सर अगर हमने इसको रेक्टेंगल में पैक कर दिया तो यूनिवर्सल भी आ जाएगा, है ना। रेक्टेंगल में पैक कर दिया सर, ये यूनिवर्सल set भी हो गया। क्या हो गया, ये हो गया यूनिवर्सल, ठीक है। अब A intersection B, A intersection B क्या होगा सर, ए इंटरसेक्शन बी ये वाला पार्ट होता है, आप सभी को पता है, जो कॉमन आ जाए ए और बी में। ए इंटरसेक्शन बी का डैश, डैश का मतलब है ए इंटरसेक्शन बी छोड़ के बाकी सारा शेड कर दो, तो ए इंटरसेक्शन बी छोड़ के बाकी सारा अपन शेड कर देते हैं। ये है ए इंटरसेक्शन बी छोड़ के बेटा लो बाकी सारा शेड कर दो, खत्म, ठीक है, बाकी सारा शेड करना है। अब आपको यहां ए बी लेट नहीं करने पड़े, है ना, ना आपको ए इंटरसेक्शन बी निकालना पड़ा, ना आपको ए कुछ मानना पड़ा कि मैं ए को 1 2 3 4 मानता हूं, बी को इतना मानता हूं, उसका इंटरसेक्शन उसका कॉम्प्लीमेंट कुछ नहीं निकालना पड़ा। अगर आप थोड़ा कॉमन सेंस इस्तेमाल करोगे तो आप डायरेक्टली आंसर बना सकते हो, वेन डायग्राम बना सकते हो, ठीक है, डायरेक्टली बना सकते हो आप। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? यस और नो जल्दी से बता दो यार। गुचुर पुचुर करना है, इसको शेड करना है, आप अच्छे से शेड करना, मैं तो गंदा गंदा शेड कर रहा हूं, ठीक है। तो दोनों में कुछ भी आप कह सकते हो फर्क नहीं है, दोनों ही बेटा बिल्कुल सेम है, दोनों ही बिल्कुल परफेक्ट है। आराम से आराम से आराम से समझते जाओ, आगे चलते हैं, ठीक है। डन सर, बिल्कुल डन। इसको इरेज करते हैं। 27 क्वेश्चन नंबर 27, ये रहा क्वेश्चन नंबर 27 बेटा, बहुत चुन्नू मुन्नू सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है write the set in roster form, the A is the set of all letters in the word trigonometry. आराम से कर दो बेटा। A is equal to क्या आएगा, the set of all letters in trigonometry. Set बनाओ और लेटर्स लिख दो सर, टी आर कॉमा लगा के लिखते जाना, ट्रिग्नो TRIGNO, ठीक है, कुछ भी लेटर रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है, METRY, ठीक है, MET अब दोबारा नहीं लिखूंगा, ये टी दोबारा नहीं लिखूंगा क्योंकि ऑलरेडी यहां टी लिख चुका हूं मैं, है ना, ये टी ऑलरेडी हो गया तो ये बेकार। आर भी दोबारा नहीं लिखा जाएगा क्योंकि यहां भी आर एक बार लिख चुका हूं तो ये आर भी बेकार हो जाएगा। वाई, हाँ सर वाई नहीं लिखा गया तो वाई लिख देंगे, लीजिए सर खत्म हो गया। Question number 27 finished. Question 28 पे चलते हैं, ठीक है, डन सर। ये रहा question 28, are the following pair of set equal. क्या ये पेयर ऑफ set इक्वल है? आसान है यार, जल्दी से देख लेते हैं बेटा। क्वेश्चन कह रहा है ए, एक set ए है बेटा, ए और कॉमा लगा के उन्होंने ए के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। The set of the letters in alloy, जो आप ए set लिख रहे हो इसके अंदर आपको लेटर्स लिखना है, और लेटर्स किस किस के होने चाहिए, किस स्पेलिंग में आने चाहिए वो लेटर्स, अलॉय की स्पेलिंग में आना चाहिए। अलॉय लिखते हैं बेटा ए, ठीक है सर, एल एल ओ वाई। बेटा दो बार एल नहीं लिखेंगे, दो बार एल को हम set में एक ही एल से शो करेंगे, ये याद रखना, ठीक है। This is a rule कि आप रोस्टर फॉर्म में जब भी एक set लिखते हो तो उस set के अंदर किसी भी मेंबर को, किसी भी एलिमेंट को रिपीट नहीं कर सकते। Done sir. दूसरा set जो बी है वो लॉयल है, जो बी set है उसकी स्पेलिंग लॉयल है, LOYAL, A L दोबारा नहीं आएगा, LOYAL, LOYAL, last वाला L नहीं आएगा क्योंकि वो ऑलरेडी यहां आ चुका है। अब सर बात हो रही है क्या ये दोनों इक्वल set है? इन्होंने कहा इक्वल set, इक्वल set में मैंने क्या बताया था अभी याद करो, दो चीजें होनी चाहिए सर। नंबर वन, दोनों के कार्डिनल नंबर सेम होने चाहिए, number of elements in A, number of elements in B दोनों इक्वल होने चाहिए। नंबर टू सर, दोनों में आइडेंटिकल एलिमेंट्स होने चाहिए, सेम एलिमेंट्स होने चाहिए, बिल्कुल same same elements in both, same elements in both, identical elements in both, दोनों में सेम होने चाहिए। मतलब बेटा सबसे पहले नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए क्या है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स यानी ए का कार्डिनल नंबर सर 4 है, सर 4 एलिमेंट्स है, 1 2 3 4, ठीक है। Number of cardinal number of set B, number of elements in set B क्या है बेटा? 1 2 3 4, टोटल 4 एलिमेंट्स है सर। तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो दोनों के मैच कर गए, N A is equal to N B, 4 and 4, ठीक है। Next, same element in both, दोनों set में बिल्कुल सेम एलिमेंट्स होने चाहिए सर। देखो भैया यहां ए है, यहां भी ए है सर, बिल्कुल सेम सेम है। यहां एल है, यहां भी एल है सर, बिल्कुल सेम है। यहां ओ है, यहां भी ओ है, बिल्कुल सेम है। यहां वाई है, यहां भी वाई है, बिल्कुल सेम है। मतलब ए के अंदर 4 और बी के अंदर 4 बिल्कुल सेम टू सेम है। तो हम क्या कह सकते हैं, ये भी मैच हो गया, ये भी मैच हो गया, therefore A is equal to B, A और बी दोनों इक्वल set हैं। बात खत्म हो गई बेटा, question 28 is over. Question number 29 पे चला जाए। 29 क्या है सर, देखते हैं अपन जल्दी से, और 29 को भी अपन खत्म करते हैं। 29 ये रहा बेटा, write down the power set of A. आपको ए का पावर set लिखना है, comma A is equal to इतना, जहां पर अपन को ए ये दिया गया है, ठीक है सर, डन। तो ए हमने set लिख लिया 1 2 3, ठीक है सर। अब हमें PA निकालना है। What is PA? PA का मतलब होता है power set of A. Power set होता क्या है, मैंने आपको Previous video में भी डिफाइन किया था बेटा। पावर set होता है, ध्यान से सुनना, a set of all subsets, a set of all subsets. Power set कभी भी आप बनाने चलो, जिस set का पावर set बनाने चले हो, पहले तो उस set के सारे सबसेट लिख लो, पहले तो उस set के सारे सबसेट लिख लो। चलो तो पहला काम क्या होगा बेटा, first work is to write the subset of A. पहला स्टेप क्या है, write all subsets of, write all subsets of A. A set जो है ना उसके सारे सबसेट लिखो। चलो सर लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। सर जो ए set है, मैंने यहां पर भी दोबारा बताना है, जो ए है उसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं सर? 1 2 3, हमारे पास 3 एलिमेंट्स हैं। कितने एलिमेंट्स हैं? तो हमने लिख दिया number of elements in set A that is 3। बेटा इसको मैं एन ए की बजाय एन से शो करना चाहता हूं। यस सर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, मैंने एन से शो कर दिया। अब मैं चाहता हूं कि आप बताओ कि हमारे इस set के कितने सबसेट बन सकते हैं। Number of subset of A, number of subsets of A, बेटा एक set ए है, नंबर ऑफ सबसेट्स बताओ आप ए के। तो सर सिंपल है, 2 की पावर n खींच दो, 2 की पावर n होता है सर, n 2 की पावर n, बेटा जो n है ना ये 3 आएगा। n होता है ए set के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, 1 2 3, 3 एलिमेंट्स है, 3 रख दो सर n की जगह। तो बेटा हम यहां पर 2 raise to the power n की जगह 3 लिखेंगे। आंसर आया 8 सबसेट, है ना, प्रीवियस वाले क्वेश्चन जैसा ही है, हमने क्वेश्चन किया है उसी के जैसा है। आंसर आया सर जी हमारे इसके लिए टोटल 8 सबसेट निकलेंगे। अब 8 सबसेट में से मैंने आपको नोट लिखवाया था ना, 2 नोट्स लिखवाए थे। क्या नोट थे? एक नोट था बेटा कि एम्प्टी set हर set का सबसेट होता है। तो sir ji write all the subset of A में सबसे पहला सबसेट आ गया एम्प्टी set. ठीक है, एक एम्प्टी set सबका सबसेट होता है, सबका, हर set का। ठीक है, तो इसका भी सबसेट होगा। फिर दूसरा नोट मैंने लिखा था कि हर set अपना खुद का भी सबसेट होता है, every set is a subset of itself. तो सर हमें समझ में आ गया, ये पूरा पूरा भी हम यहां सबसेट में लिख सकते हैं और हम लिखेंगे बेटा 1 2 3। ठीक है सर, ये 2 सबसेट तो हो गए, टोटल 8 लिखने हैं, बाकी 6 कैसे आएंगे? आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बाकी 6 सर हमने अब लिख देना है set को देख के, 1 लिखो, 2 लिखो, 3 लिखो। एक set में लिख दो 1, ये बेटा सबसेट है इसका। एक set में लिख दो बेटा 2, ये भी सबसेट है बेटा। एक set में लिख दो बेटा 3, ये भी सबसेट है। ठीक है, अब 1 2 लिख दो, 2 3 लिख दो और 1 3 लिख दो। ठीक है सर, 1 2 1, 2, लो भैया ये हो गया, ये इसका सबसेट है। 2 3 2, 3 ये भी सबसेट है, और 1, 3 बेटा 1, 3, टोटल काउंट कर लो 8 हो गए। अब जब हमने ऑल the subset लिख लिए, अब पावर set की बात करनी है। पावर set क्या है बेटा? Power set is set of all subsets, सारे सबसेट का एक set बना दो, आंसर आ गया। और क्या पावर set क्या होता है बेटा? पावर set होता है, अगर मैं PA की बात करूं तो PA होगा सारे सबसेट लिखो। सबसे पहला काम है बेटा सारे सबसेट्स लिख लो आप। सबसे पहला काम है राइट ऑल the subset. ठीक है सर, एक सबसेट लिखते हैं अपन एम्प्टी set। ठीक है, फिर कॉमा लगा के लिखो, कॉमा लगा के सारे सबसेट लिखो, कॉमा लगा के। फिर 1 2 3 ये दूसरा सबसेट है, ठीक है, डन सर। फिर 1 2 3 है, ठीक है, 1 ब्रैकेट क्लोज, फिर आएगा 2 ब्रैकेट क्लोज, फिर आएगा 3 ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, ठीक है, डन। फिर आएगा 1 2 2 3 3 1, ठीक है, 1 2 2 3 और 3 1। लो भाई डन, हमने पूरे 8 के 8 सबसेट लिख लिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 8। बस सारे सबसेट का set बना दो। set कैसे बनता है सर? कुछ नहीं सर, शुरू में एक करली ब्रैकेट और लास्ट में एक करली ब्रैकेट, हो गया काम खत्म, बन गए सर set. ये बन गया power set, this is the power set बेटा। ये नहीं, ये जो मैं हटा रहा हूं ये नहीं, ये पावर set नहीं है बेटा, वो है पावर set, ठीक है। So this is the power set, power set of A ये नीचे बना के दे दिया, खत्म। तो पावर set क्या होता है? कुछ नहीं सर, सिंपल सी चीज है, सबसेट ऑफ, नहीं सारे सबसेट का एक set बना दो, बस वही पावर set है। डन सर, बिल्कुल डन सर। आगे चलते हैं, moving on to our last question, और देखते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन 30 में क्या है खास। तो इसको इरेज करते हैं, this is our last question, fill in the blanks. बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। जी सर बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, देखो मेरी बात सुनना, ठीक है। Just try to understand each and every point I will utter. देखो कॉम्प्लीमेंट है बेटा यहां, कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है यूनिवर्सल की मदद लेनी पड़ेगी। एग्जाम्पल से समझेंगे बेटा, है ना, एग्जाम्पल से समझेंगे ताकि आपके दिमाग में हर एक चीज बिल्कुल तीर की तरह घुस जाए। तो हमने लिया सर एक एग्जाम्पल, डन सर, बिल्कुल डन सर। देखो बेटा एग्जाम्पल में अगर हमने एक set ए ले लिया, क्योंकि एक ही बात हो रही है, बी सी डी लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है सर। तो हमने एक set ए ले लिया और उस set के अंदर हमने लिखा सर ए बी सी, हमने ये लिखा, डन सर, यस सर। अब देखो कॉम्प्लीमेंट की बात हो रही है, that means हमें एक यूनिवर्सल set की जरूरत पड़ेगी, तो एक यूनिवर्सल set ले लो। यूनिवर्सल set कहता है कि उसके बाकी के जितने भी set हैं उन सारे set के सारे एलिमेंट्स उसमें मौजूद होंगे, ठीक है, डन सर। तो यूनिवर्सल set में अपन को ए बी सी तो लेना ही पड़ेगा, ए बी सी हमने ले लिया और ई और एफ एक्स्ट्रा ले लिए। ऐसे ही यूनिवर्सल set के अंदर एक्स्ट्रा एलिमेंट्स हो सकते हैं, याद रखना। <clears throat> Done sir. अब हम फर्स्ट पार्ट करते हैं, ए यूनियन ए डैश, ध्यान से सुनना, A union A dash, A dash, देखो ए यूनियन ए डैश, पहले तो ए डैश निकालो। ए डैश क्या होता है सर? सिंपल सी बात है सर, ए डैश का मतलब है यूनिवर्सल से ए को माइनस कर दो। ए कॉम्प्लीमेंट है, ए कॉम्प्लीमेंट है, ए डैश मतलब ए कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट जिसका निकलता है उसको यूनिवर्सल से माइनस कर दो, खत्म सर, है ना, उसको यूनिवर्सल से माइनस कर दो। तो सर यूनिवर्सल ये अपना A B C D E है, है ना, यूनिवर्सल है बेटा अपना A B C D E और एफ, ठीक है सर। माइनस ए क्या है? ए है अपना A B C, A B and last C.
A B C. Sir minus करने का मतलब है कॉमन कॉमन काट दो, या इन दोनों में कॉमन कॉमन काट दो। ए से ए कट हो जाएगा, बी से बी कट हो जाएगा, सी से सी कट हो जाएगा, जो बचेगा उसको लिख दो बेटा, DEF बचा। तो ए कॉम्प्लीमेंट जो आया ये आया बेटा DEF। क्या आया सर? DEF। ये अपन ने बंद कर दिया। तो ए कॉम्प्लीमेंट आ गया DEF, हमने जल्दी से इसके नीचे लिख दिया सर DEF। क्या लिख दिया बेटा? DEF। ठीक है, डन सर। यूनियन लगाओ, यूनियन लगाया ए। सर ए क्या है? ए है अपना ABC है ना, ABC। तो ए की जगह अपन ने यहां लगा दिया ABC। अब यूनियन का मतलब है इन दोनों set के सारे एलिमेंट्स को एक set में लिख दो, तो यूनियन निकालते हैं सर, इनको और इनको सबको लिख दो। यूनियन मतलब है दोनों set के सारे एलिमेंट्स को एक ही set में लिख दो, इसके सारे एलिमेंट्स, इसके सारे एलिमेंट्स, बस ध्यान रखना कोई चीज रिपीट नहीं हो पाए। ठीक है सर, लिख दिया बेटा, ये आंसर है। अब ये क्या है? ये तो सर यूनिवर्सल set आ गया, ये तो यूनिवर्सल set आ गया, तो हमने लिख दिया यू। तो ए यूनियन ए डैश का मतलब है यूनिवर्सल set. क्या है इसका मतलब सर? इसका मतलब है यूनिवर्सल set. तो अपन यहां क्या लिखेंगे? अपन लिखेंगे A union A dash is equal to, इसकी जगह क्या लिखेंगे? यू। क्या लिखेंगे बेटा? यू, यानी कि यूनिवर्सल set <clears throat> है ना। यहां लिख देते हैं स्पेलिंग, यूनिवर्सल set आ जाएगा सर। क्या आ जाएगा? Universal set, bracket close. अच्छा इसकी बात कर ली, अब इसको देख लो, A intersection A dash, intersection लगा दो भैया, यही लगा दो इंटरसेक्शन, यही लगा दो इंटरसेक्शन। ठीक है, डन सर। अब यहां मैं लगाता हूं इंटरसेक्शन, यहां मैंने इंटरसेक्शन लगा दिया, ए और ए डैश का इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन कॉमन। बेटा इनमें और इनमें कुछ कॉमन दिख रहा है तुम्हें? कुछ कॉमन दिख रहा है? A B C D E F कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है। अगर कोई एलिमेंट कॉमन नहीं है तो एम्प्टी, एम्प्टी set कुछ भी नहीं आएगा सर। इन दोनों का इंटरसेक्शन खाली आ गया, एम्प्टी set, तो इसका आंसर क्या है? Empty set. तो ए इंटरसेक्शन ए डैश की जगह अपन क्या लिख सकते हैं? फाई, फाई लिख सकते हैं, या फिर आप लिख सकते हो ऐसा एम्प्टी डैश और एम्प्टी set, ये आंसर आ गया। ठीक है, ए डैश का डैश, मेरे प्यारे बच्चे अगर आप किसी का डबल कॉम्प्लीमेंट निकालते हो तो आंसर वही आ जाएगा। जैसे मैंने कहा बी डैश निकालो और फिर उसका फिर से डैश निकालो, डबल कॉम्प्लीमेंट, तो लॉ ऑफ डबल कॉम्प्लीमेंट का आंसर होता है set itself. Set B था ना तो बी आंसर आ जाएगा, है ना। ए डैश का डैश डबल कॉम्प्लीमेंट तो आंसर ए आ जाएगा। निकाल के देख लेना, निकाल के दिखा दूं तो मैं, चलो निकाल के दिखा देता हूं। ठीक है, डन सर। चलो इसको इरेज किया, अब मैं डबल कॉम्प्लीमेंट निकाल के दिखाता हूं तुम्हें। देखो ए कॉम्प्लीमेंट अपन ने ऑलरेडी निकाल लिया, ए कॉम्प्लीमेंट आया DEF आया, ठीक है सर।
अब ए कॉम्प्लीमेंट का भी हमें कॉम्प्लीमेंट निकालना है, कैसे निकालेंगे? आसान होता है सर, जिसका कॉम्प्लीमेंट निकाल रहे हो उसको यूनिवर्सल से माइनस कर दो। तुम सिर्फ और सिर्फ बेटा इस वाले पे ध्यान दो, सिर्फ इस पे। सर इस ये कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, ये कॉम्प्लीमेंट है तो इसका मतलब अपन यूनिवर्सल से माइनस कर देंगे। ये कॉम्प्लीमेंट किसका है? इसका ए डैश का है, तो बेटा ए डैश को माइनस कर दो यूनिवर्सल से, universal minus A dash, universal minus A dash, खत्म। अब यूनिवर्सल से ए डैश माइनस करो, चलो सर कर देते हैं। यूनिवर्सल है सर अपना A B C D E F, A B C D E F minus A dash, A dash बेटा अपना आया था डी ई एफ, ठीक है sir, D E F minus का मतलब है कॉमन कॉमन वाले काट दो सर, तो डी से डी कट गया, ई से ई कट हो गया, एफ से एफ कट हो गया, क्या बचा? ए बी सी बचा सर, सिर्फ और सिर्फ ए बी सी। तो जल्दी से अपन लिखते हैं यहां ए कॉमा बी कॉमा सी, और बेटा ये अपना आंसर आ गया। ए डैश का डैश मतलब ए डैश, ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट आया ब्रैकेट ए बी सी। और बेटा ध्यान से देखो ये क्या है, ये set ए है sir, A B C set A, तो ये ए आया है ना। तो ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, जब भी डबल कॉम्प्लीमेंट करो तो याद रखना डबल कॉम्प्लीमेंट्स में की वजह से कॉम्प्लीमेंट मर जाता है, ए आंसर आ जाएगा। ये कंप्लीट हो गया बेटा हमारा बढ़िया वाला last MIQ of chapter number 1 sets. अब अपन खत्म करते हैं भाई इस सेशन को, सो that upon next video next session भी देख पाए, ठीक है। तो I hope आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यार सेशन को लाइक जरूर कर देना जाने से पहले, और बेटा अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस के लिंक को शेयर जरूर करना, सो that वो भी बढ़िया तरीके से क्वालिटी एजुकेशन प्राप्त कर पाए, हाई क्वालिटी एजुकेशन प्राप्त कर पाए, जो उनका राइट है, है ना। हर एक बच्चा जो K12 में पढ़ाई कर रहा है, किंडरगार्टन से क्लास 12 तक, CBSE board English medium, पूरी पूरी पढ़ाई magnet brains की तरफ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई जाती है। सारे वीडियोस आपको हाई क्वालिटी एजुकेशनल प्रोवाइड कराए जाते हैं, सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्म में अरेंज होते हैं, हर चैप्टर आपको मिलेगा, हर कॉन्सेप्ट, हर क्वेश्चन, ncert, सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएंगे हमारे वीडियोस में। और सारे वीडियोस आपको प्रॉपरली हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर भी देखने को मिल जाएंगे without any cost, again I am saying, है ना। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए magnet brains हिंदी मीडियम बढ़िया वाला चैनल है, बढ़िया वाला कंटेंट वहां प्रोवाइड कराया जा रहा है। जो बच्चे हमारे क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक की किसी भी क्लास में हिंदी मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं, UP board, MP board, Bihar board, Delhi board और राजस्थान बोर्ड, इन 5 स्टेट बोर्ड से रिलेटेड जितने भी हिंदी मीडियम के बच्चे हैं ना, जो कक्षा 6 से कक्षा 12वीं तक की किसी भी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं, आप यार टेंशन नहीं लो, magnet brains Hindi medium channel पर जल्दी से जंप करके जाओ और अपनी पढ़ाई शुरू कर दो, है ना। बहुत टॉप क्लास पढ़ाई वहां पर आपको पढ़ाई जा रही है। इसी के साथ जो इंग्लिश मीडियम के 6 to 12 के बच्चे हैं, इंग्लिश मीडियम cbsE board वाले, जो बेटा रोते रहते हैं, सर हमें नोट्स प्रोवाइड करा दो, सर हमें ई बुक्स प्रोवाइड करा दो, तो भैया रो मत यार, ई बुक्स और ई नोट्स के लिए आपके सामने वेबसाइट का इंटरफेस ओपन करके रखा है।
वेबसाइट पे चले जाओ, that is www.magnetbrains.com। Website जैसे ही ओपन होगी आपको मात्र एक काम करना है, ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक करके अपनी क्लास और सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, डाउनलोड कर लेना जिस भी सब्जेक्ट के आपको ई नोट्स या ई बुक्स की जरूरत है। यही काम आप वेबसाइट के अलावा हमारी एप्लीकेशन पे भी जाके कर सकते हो। जाने से पहले सेशन को लाइक जरूर कर देना। जल्दी मिलेंगे, take care, happy learning, bye.